भगवान गणेश बुद्धि, समृद्धि और सौभाग्य देने वाले होते हैं। इनकी उपासना शीघ्र लाभदायी मानी गई है। यह व्रत सुबह से लेकर शाम को चंद्रोदय निकलने तक रखा जाता है। इसके बाद व्रत का पारण किया जाता है। आज मैं आपको संकटी चतुर्थी व्रत के दौरान किए जाने वाले कुछ विशेष उपायों के बारे में बताऊंगी, जिससे आपके जीवन में यदि कोई संकट है, कोई परेशानी है, कोई तकलीफ है, आपके व्यापार नहीं चल रहा है, नौकरी में कोई दिक्कत है, तो आपकी यह परेशानियां दूर होंगी। सबसे पहले तो अगर आप किसी कंपनी में नौकरी की तलाश में हैं तो संकटी चतुर्थी के दिन स्नान आदि के बाद घी में बेसन भूनकर या किसी और से बेसन भुनवाकर उसमें पिसी हुई शक्कर मिलाकर प्रसाद तैयार कर लें। फिर भगवान गणेश को नमस्कार करके उस प्रसाद का भोग लगाएं। साथ ही भोग लगाने के बाद भगवान श्री गणेश की मूर्ति की तीन बार परिक्रमा करें। अगर मूर्ति के आसपास इतनी जगह नहीं हो तो गणेश जी का ध्यान करते हुए अपने स्थान पर ही तीन बार आप परिक्रमा अवश्य करें। ऐसा करने से जल्दी ही आपकी अच्छी जगह पर नौकरी लगेगी और आपकी नौकरी में आपको तरक्की भी प्राप्त होगी। अगर आप पति पत्नी हैं या फिर आपके दाम्पत्य जीवन में खुशियां नहीं हैं, परेशानियां चल रही हैं या फिर आपका विवाह नहीं हो रहा है, ऐसी परिस्थिति में।